हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आपके अपने चैनल Truck Spark में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज आपके सामने खड़ी है जेबीएम की इलेक्ट्रिक बस जो कि नाइन मीटर के साथ आती है। ये जो बस है एसी नॉन एसी के अंदर अवेलेबल हो जाती है और ये जो मोस्टली आप इसको स्टाफ एप्लीकेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं, एयरपोर्ट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं और सिटी ट्रांसपोर्ट के लिए आप इसको अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। इसके अंदर जो बैटरियाँ हैं advanced chemistry lithium ion liquid cooled battery आपको सिस्टम आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है और इसके गाड़ी के अंदर आपको मैक्सिमम स्पीड आपको 70 किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम स्पीड आपको देखने को मिल जाती है। वहीं बात करें इसकी बैटरी की रेंज की तो यहाँ पे आपको 80 से 240 किलोमीटर की वेरिएशन ऑप्शन के साथ आपको ये देखने को मिल जाती है, जिसकी ग्रेडेबिलिटी आपको 17% आपको इसके अंदर दी जाती है। अब बात करूँ इसके एक्सल की तो रियर के अंदर आपको सिंगल रिडक्शन हाइपर्ड गियर्स आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं, जो कि फुली फ्लोटिंग एक्सल आपको साफ्ट में दिया जाता है, जो कि गियर रेशियो के साथ आपको मिल जाती है। फ्रंट एक्सल आपको heavy duty reverse Elliott type का फ्रंट एक्सल आपको देखने को मिल जाता है। स्टीयरिंग सिस्टम यहाँ पे हाइड्रो हाइड्रोलिकली पावर स्टीयरिंग दिया जाता है, जो कि टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक टाइप का दिया जाता है, जिसको आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे साइड का प्रोफाइल देखें तो काफ़ी शानदार साइड का प्रोफाइल दिया हुआ है और साइड के अंदर जो स्टिकरिंग की हुई है बहुत ही शानदार और लुक वाइज बहुत ही शानदार आपको देखने को मिल जाती है। बात करें सस्पेंशन की तो फ्रंट के अंदर आपको एयर फ्रंट दोनों के अंदर आपको फ्रंट में और रियर में दोनों के एयर सस्पेंशन आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। टायर्स की साइज़ बात करें तो यहाँ पे आपको स्टील के रेडियल ट्यूबलेस टायर आपको देखने को मिल जाते हैं। ओवरऑल लेंथ की बात करें तो यहाँ पे आपको तिरान तिरानवे सौ एम एम की लेंथ मिल जाती है। विड्थ आपको चौबीस सौ अस्सी एम एम मैक्सिमम की बात और विड्थ और हाइट की बात करें तो पैंतीस सौ पचास एम एम, व्हील बेस आपको सैंतालीस सौ पचास एम एम, फ्रंट ओवरहैंग आप इक्कीस सौ एम एम, रियर ओवरहैंग आपको चौबीस सौ पचास एम एम। मैं टर्निंग रेडियस की बात करूँ तो मिनिमम आपको इस गाड़ी को मोड़ने के लिए 20 मीटर आपको रिक्वायर्ड रहता है। फ्लोर हाइट की बात करें जो अब वो जो ग्राउंड ग्राउंड से रहता है 900 एम एम का आपको फ्लोर हाइट आपको इसके अंदर देखने मिल जाते हैं, जिससे आप इजीली इस गाड़ी के अंदर आप इन एग्जिट और इंटर कर सकते हैं। आपको इसके अंदर कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। और ये जो गाड़ी है लगभग आपको 250 किलोमीटर की रेंज के साथ दी जाती है, जिसको चार्ज करने के लिए आपको लगभग 45 मिनट के साथ आपको ये गाड़ी फुल चार्ज हो जाती है। इसके अलावा बात करें दोस्तों इसके जो डोर्स की है तो यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक न्यूमेटिकली टाइप के कंट्रोल्स आपको इसके अंदर दिए जाते हैं। इसमें आपको फ्रंट डोर एंट्री आपको देखने को दी जाती है, जिसमें आपको फ्रंट के साइड से ही एंट्री दी जाती है। आपको पीछे की साइड आपको कोई डोर यहाँ पे आपको इसके अंदर नहीं दिया जाता है। पीछे का लुक की देखें तो यहाँ पे आपको रिवर्स कैमरा, डेस्टिनेशन बोर्ड और यहाँ पे देखें तो जेबीएम की बैजिंग और यहाँ पे आपको पीछे का लाइट्स एलईडी लाइट्स वगैरह देखने मिल जाती है, ब्रेक लाइट, और यहाँ पे आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर भी यहाँ पे आपको इसके अंदर अवेलेबल हो जाते हैं। पीछे का ओवरऑल लुक देखें तो बहुत ही शानदार है, जिसमें आपको इको लाइफ की बैजिंग और ऊपर की साइड देखें तो यहाँ पे reverse camera, top roof marker देखने को मिल जाते हैं और जो एसी का असेंबल की है वो यूनिट है गाड़ी के टॉप के ऊपर रखी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी नीट एंड क्लीन और काफ़ी स्पेसियस गाड़ी यहाँ पे जेबीएम ने लॉन्च कर दी है, क्योंकि आज के टाइम में देखा जाए तो इलेक्ट्रिक व्हीकल का बोलबाला है। इसके अलावा बात करें दोस्तों, ये जो गाड़ी है sitting two by two sitting configuration के साथ आती है और टू बाई वन के अंदर भी आपको देखने को मिल जाती है। नंबर ऑफ सीट की बात करें तो यहाँ पे थर्टी सेवन प्लस ड्राइवर के साथ आपको दी जाती है। इसके अलावा जो डोर्स हैं, विंडो है, आपको स्लाइडिंग एंड फिक्स्ड टाइप की विंडो भी आपको दी जाती है, जिससे आपको ऑप्शन लगे उस हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।